अभी कक्षा दसवीं यूपी बोर्ड के छात्र हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना, चूंकि इस वीडियो को देखने के बाद से यूपी बोर्ड परीक्षा दो हजार पच्चीस में आपको हिंदी में यहाँ पे सत्तर में सत्तर नंबर आपको मिलने वाला, एक भी नंबर आपका नहीं कटने वाला। चूंकि आप देख सकते हैं बिल्कुल बिल्कुल वायरल पेपर आपके सामने आ गया, देख सकते हैं इसका कोड भी दिया गया आठ सौ एक एच क्या है इसका कोड है। और यहाँ पे देख सकते हैं नौ सौ एक जो सेट होता है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, सबसे ज्यादा वायरल होता है। ये सेट के जो प्रश्न होते हैं सभी सेटों में क्या करते हैं, लड़ते हैं, पर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। आप लोग पूरा पेपर है नौ पेजों में दिया गया, देख सकते हैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ऐसा ही पेपर क्या होगा यूपी बोर्ड परीक्षा दो हज़ार पच्चीस में आपको देखने के लिए मिलेगा। मैं दिखा देता हूं बिल्कुल ऐसा ही पेपर, जैसा पेपर मैं आपको दिखा रहा हूं बिल्कुल ऐसा ही पेपर आपको दो हज़ार पच्चीस के बोर्ड परीक्षा में मिलने वाला है। देख सकते हैं बिल्कुल सब कुछ आपको दिया गया, बिल्कुल इसी तरह का आपको निर्देश भी दिया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं इस आपको बहुविकल्पी प्रश्न दिया जाएगा, सब कुछ इसमें दिया गया है। में अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, बिल्कुल समझ में नहीं आता तो आपको कुछ नहीं करना, बस पेपर के प्रश्नों को तैयार कर लेना। यहाँ पे सत्तर में सत्तर नंबर आपका पक्का होने वाला। बिल्कुल बता दूं कि इस पूरे पेपर का आपको सोल्यूशन कराने वाला हूँ, एक एक प्रश्न आपको लिख के कॉपी में, बोर्ड की कॉपी में आपको लिख के बताने वाला हूं कि कैसे आपको बोर्ड परीक्षा में लिखना है ताकि आपको हिंदी में सत्तर में सत्तर नंबर मिल जाए। इस वीडियो को बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है, इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। तो इस वीडियो को पेपर देने जाएंगे तो कुछ इस प्रकार का पेपर आपके सामने आएगा। यहाँ पे आपका अनुक्रमांक लिखा रहेगा, यहाँ पे रोल नंबर लिखना है, यहाँ पे मुद्रित पृष्ठों की संख्या रहेगा, यहाँ पे अपना नाम लिख लेना है, यहाँ पे पेपर का कोड वगैरह रहेगा, इसको ध्यान से देख लेना है। यहाँ पे दो हजार पच्चीस हिंदी लिखा रहेगा, यहाँ पे समय आपको तीन घंटे पंद्रह मिनट मिलेगा, पूर्णांक सत्तर का रहेगा। यहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले यहाँ पे कुछ नोट देगा जिसे ध्यान से आपको पढ़ना है। यहाँ पे बोलेगा कि पंद्रह मिनट क्या है परीक्षार्थियों को पेपर पढ़ने के लिए दिया गया है। और ये जो पेपर होगा दो हज़ार पच्चीस में दो खंडों में होगा, खंड अ होगा और खंड ब होगा। खंड अ में आपको बीस नंबर के बीस बहुविकल्पी प्रश्न मिलेंगे जिनका उत्तर क्या करना आपको ओ एम आर सीट पे देना है, इसको याद रखिएगा। और पचास अंक के वर्णात्मक प्रश्न आएंगे जो खंड ब में आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो इस वायरल पेपर में देखिए सबसे पहले आपको दिया गया है खंड अ, सबसे पहले खंड अ में बीस बहुविकल्पी प्रश्न मिलेंगे, इनका सोल्यूशन आपको करा देता हूं। और इस वायरल पेपर के सभी प्रश्नों को जरूर तैयार करिएगा क्योंकि हंड्रेड परसेंट ऐसा ही पेपर आपके सामने आने वाला और बिल्कुल वायरल पेपर और इसके प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। आप लोग अपने आप को पहचानिए क्या ये प्रश्न आपको तैयार है कि नहीं तैयार है। तो चलिए हम खंड अ का सोल्यूशन आपको करा देते हैं।
खंड अ का पहला प्रश्न दिखाई दे रहा है, ये प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल वायरल प्रश्न आपको दिया गया है। जहां पे पहला प्रश्न पूछा जा रहा है कि त्याग पत्र के लेखक है। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिया जाएगा, मैं आपको ऑप्शन भी दिखाऊंगा, लेकिन पेज को पढ़ लेते हैं और देख लेते हैं हमारे सामने कौन कौन सा ऑप्शन दिया गया। तो मैंने यहाँ पे पेपर के पेज को पढ़ लिया और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिया गया है। पहला दिया गया जयशंकर प्रसाद, दूसरा दिया गया जैनेन्द्र कुमार, तीसरा आपको दिया गया मुंशी प्रेमचंद्र और चौथा आपको दिया गया रेणु। तो यहाँ पे प्रश्न आपका पूछा गया था कि त्याग पत्र के लेखक कौन है। तो सामने कुछ इस प्रकार का ओ एम आर शीट आएगा और यहाँ पे क्या करना आपको जो भी विकल्प सही होगा यहाँ पे आपको गोला बनाना है। तो आप लोग बोर्ड परीक्षा में इस पे आप लोग कर लीजिएगा। फिलहाल यहाँ पे मैं पेपर में ही क्या करता हूँ टिक करा देता हूँ। तो आप सभी को याद रखना कि त्याग पत्र के जो लेखक है जैनेन्द्र कुमार है। तो यहाँ पे खवल ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। वायरल पेपर का देख सकते हैं दूसरा प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको दिया गया। प्रश्न कह रहा है कि बाण भट्ट की आत्मकथा किस विधा की रचना, आपको बताना है कि जो ये रचना है बाण भट्ट की आत्मकथा वो किस विधा की रचना है।
जीवनी है, आत्मकथा है, उपन्यास है या एकांकी है। ये प्रश्न जब बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है तो काफी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको लगता है कि यहाँ पे आत्मकथा लिखा गया तो आत्मकथा होगा, लेकिन आपको बता दूं कि ये एक प्रकार का क्या है, उपन्यास है। तो यहाँ पे ग वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे देख सकते हैं वायरल पेपर का तीन नंबर का प्रश्न बहुत ही शानदार, बहुत ही लाजवाब दिया गया, बिल्कुल वायरल प्रश्न दिया गया है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध संग्रह का नाम आपको बताना, इसमें से कौन सा ऐसा मतलब रचना है जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध है। तो यहाँ पे पहला आपको ठलुआ क्लब दिया गया, दूसरा चिंतामणि दिया गया, तीसरा विचार विधि दिया गया है और चौथा आपको रस मीमांसा दिया गया है। तो आप सभी को याद रखना इसका करेक्ट आंसर करेक्ट आंसर यहाँ पे ख वाला हो जाएगा। चिंतामणि क्या है हमारा निबंध संग्रह, आपको याद रखना। आप लोग वायरल पेपर का आपको चार नंबर का प्रश्न दिखा देते हैं। चार नंबर का भी प्रश्न देख सकते हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट दिया गया। प्रश्न कह रहा है कि सेवा सदन उपन्यास के लेखक है, आपको बताना है कि सेवा सदन उपन्यास जो है उसके लेखक कौन है। जयशंकर प्रसाद है, जयप्रकाश भारती है, मुंशी प्रेमचंद्र है, इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग अपने दिमाग में सोचिए कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। आपको भी आप लोग पहचाने क्या ये प्रश्न आपको तैयार है कि नहीं तैयार है, क्योंकि ये पेपर बहुत तेजी से क्या हो रहा है, वायरल हो रहा है और ऐसा बताया जा रहा है कि ऐसा ही पेपर आपको बाईस फरवरी दो हजार चौबीस को देखने के लिए मिल सकता है। तो अपने आप को भी आप लोग पहचानिए, यानी हमारे आंसर बताने से पहले आप लोग देख लीजिए कि इसका सही आंसर क्या होगा। सभी को बता दूं कि सेवा सदन क्या है, मुंशी प्रेमचंद की रचना है। तो यहाँ पे गौवल ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं पांच नंबर का प्रश्न कितना इंपॉर्टेंट इस वायरल पेपर में दिया गया है। प्रश्न कह रहा है कि नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना, आपको बताना है कि नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है। जीवनी है, आत्मकथा है, संस्मरण है, निबंध है। तो जल्दी से आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो आप सभी को बता दूं कि नीड़ का जो निर्माण है ना, हरिवंश राय बच्चन की रचना है और यह एक प्रकार का आत्मकथा है। तो यहाँ पे खवल ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे देख सकते हैं छह नंबर का प्रश्न वायरल पेपर का कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको दिया गया। प्रश्न कह रहा है कि दीप शिखा और यमा के रचयिता, आपको बताना है कि जो रचना बहुत ही ज्यादा फेमस है दीप शिखा और यमा, ये किसकी रचना है? महादेवी वर्मा जी का है, केशव दास का है, मैथिली शरण गुप्त का है या जयशंकर प्रसाद का है। तो अपने दिमाग में सोचिए और अपने आप को पहचानिए क्या इस प्रश्न का आंसर आपको पता है कि नहीं पता है। तो आप सभी को याद रखना कि दीप शिखा और यमा जो रचना है महादेवी वर्मा का रचना है। तो यहाँ पे क वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए इस पेपर को हम लोग पलट लेते हैं और इसके बाद से हमारे सामने आएगा सात नंबर का प्रश्न। तो देख सकते हैं इस पेपर में सात नंबर का प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट दे दिया गया है। प्रश्न कह रहा है कि सुमित्रा नंदन पंत की रचना है, आपको बताना है इसमें से कौन सी ऐसी रचना है जो सुमित्रा नंदन पंत की रचना है। उर्वशी है, पल्लव है, परिमल है, कामायनी है। तो जल्दी से आप लोग अपने दिमाग में सोचिए क्या इस प्रश्न का आंसर आपको पता है कि नहीं पता है, क्योंकि ये प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल hundred percent real viral model paper है और ऐसा पेपर आपको किसी भी यूट्यूब चैनल पे देखने के लिए नहीं मिलेगा। आप सारा वीडियो देखा होगा, बहुत सारा वायरल पेपर हिंदी का देखे होंगे, लेकिन ऐसा पेपर आप लोग कहीं भी नहीं देखे होंगे, क्योंकि यही क्या है hundred percent real viral model paper है। तो वायरल पेपर आप लोग देख रहे हैं और ये पेपर अभी तक किसी के पास नहीं आया। ये पेपर बहुत तेजी से क्या हो रहा है, वायरल हो रहा है। अभी तक किसी भी यूट्यूब चैनल पे इसका सोल्यूशन आपको नहीं मिलेगा। और यहाँ पे मैं बता, बता दूं कि मेरे पास क्या है, सभी विषयों के सात सात सेट क्या है वायरल मॉडल पेपर। अगर सातों सेट वायरल मॉडल पेपर का सोल्यूशन देख लेते हैं तो पंचानवे परसेंट से ऊपर नंबर पाने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। तो मैं सबका सोल्यूशन कराऊंगा। तो अगर आप चाहते हैं सभी विषयों के सातों सेटों का सोल्यूशन करना इस चैनल पे या पी डी एफ चाहते हैं तो हमारे ग्रुप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। क्योंकि चैनल को मिस कर दिए तो आपसे वीडियो क्या हो जाएगा, मिस हो जाएगा। मेरे पास क्या है, सभी विषयों के सात सेट क्या है वायरल मॉडल पेपर और percent real viral model paper इस चैनल पे आपको देखने के लिए मिलेगा। आप सभी को बता दूं कि जो करपट है वो कपड़ा का क्या है, तत्सम रूप है। तो यहाँ पे ख वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए इस पेपर के पेज को हम लोग पलटते हैं और आ जाते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न पे। देखिएगा क्या दिया हुआ है। यहाँ पे इन्होंने दिया है कि तो की विभक्ति और वचन बताइए। जो शब्द आप देख रहे हैं इसका विभक्ति और आपको वचन बताना। यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिया गया है। जल्दी से आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। आप सभी को बता दूं करेक्ट आंसर घ वाला हो जाएगा। षष्ठी विभक्ति एक वचन का है, आपको याद रखना है। यहाँ पे अठारह नंबर का प्रश्न देखिए, वायरल पेपर में कितना शानदार दिया गया। प्रश्न कह रहा है कि राम पढ़ता है, इस वाक्य में राम पद क्या है, मतलब जो राम शब्द वो क्या होगा, उद्देश्य होगा, विधेय होगा, दोनों होगा या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को याद रखना कि राम करता है तो कर्ता को हम लोग उद्देश्य कहते हैं। तो यहाँ पे क वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उन्नीस नंबर का प्रश्न देखिए, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको दिया गया है कि धूप में चला नहीं जाता है। यहाँ पे एक वाक्य लिखा गया कि धूप में चला नहीं जाता है। इस वाक्य में आपको वाच्य बताना है, कौन सा वाच्य हो सकता है, कर्ता वाच्य हो सकता है, कर्म वाच्य हो सकता है, भाव वाच्य हो सकता है या इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से आप लोग सोचिए, समझिए और इस वायरल पेपर के प्रश्न का आंसर दीजिए। आप सभी को बता दूं कि यहाँ पे क्या है, भाववाच्य है, तो ग वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए बीस नंबर का प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट दिया गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न दिया गया बोर्ड परीक्षा। प्रश्न का आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर बताइएगा। तो पूछा गया है कि जिन पदों के अलग अलग रूप वाक्यों में मिलते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, विकारी पद कहा जाता है, अविकारी पद कहा जाता है, दोनों कहा जाता है या इनमें से कोई नहीं। तो सत्तर में सत्तर नंबर लाना है तो इस पेपर का सोल्यूशन जरूर देखिएगा और इस प्रश्न का आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। क्योंकि मैं सरस्वती से यही कामना करता हूं कि हे मां सरस्वती, जो भी मेरे चैनल से पढ़ रहा है उसको बोर्ड परीक्षा में पंचानवे परसेंट से ऊपर नंबर दिलाए ताकि वो अपने माता पिता का नाम रोशन कर सके और अपने जीवन में एक सफल व्यक्ति बन सके। तो अगर चाहते हैं कि माँ सरस्वती की कृपा आप पे बनी रहे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर देंगे, कमेंट सेक्शन में अपना टारगेट आप लोग जरूर लिखिएगा कि बोर्ड परीक्षा में आप कितना परसेंट नंबर पाना चाहते हैं। चाहते हैं मां सरस्वती की कृपा होगी और आप लोग मेहनत करेंगे तो आपका टारगेट जरूर पूरा होगा। तो अपने टारगेट को जरूर लिखिएगा। लेके चलते हैं इस वायरल पेपर के खंड ब पे। देख सकते हैं इस पेपर में आपको खंड ब दिया गया है, देख सकते हैं बिल्कुल ऐसा ही पेपर आपके सामने आएगा। आपको यहाँ पे खंड ब लिखा रहेगा और यहाँ पे लिखा रहेगा प्रश्न नंबर एक, यहाँ पे लिखा रहेगा तीन गुणे छह यानी यानी छह नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित प्रश्नों का आपको उत्तर देना है। देख सकते हैं गद्यांश आपको दिया गया तो कुछ लाइन आपको दिया गया, इसको पढ़ लीजिए। एक भी लाइन आपको दिखाने वाला और खंड ब का मैं क्या करूंगा, पूरा आपको सोल्यूशन कराऊंगा। बोर्ड की कॉपी में आपको लिख के दिखाऊंगा कि कैसे आपको लिखना है। तो पहले ध्यान से आप लोग क्या करिए, लाइन पढ़िए और पहचानिए किस पार्ट से लिया गया है और इसके लेखक का नाम क्या है, हम पेज को पलट लेते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे कुछ और भी इसमें लाइन दिया गया, देख सकते हैं यहाँ पे रेखांकित भी किया गया है। ये पूरा ध्यान से आप लोग देखिए और पहचानिए किस पाठ से लिया गया है। यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न पूछा गया है कि उपयुक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए, इसी को बोला जाता है संदर्भ लिखिए। दूसरी गद्यांश के रेखांकित अंशों की व्याख्या करिए। तीसरा कह रहा है कि बापू ने क्रांति करने के लिए किसका सहारा लिया था। ध्यान से लाइन को पढ़ेंगे तो आपको इसका पाठ का नाम पता चल जाएगा और लेखक का नाम पता चल जाएगा। बोर्ड परीक्षा में आपको अथवा भी करके देगा, देख सकते हैं अथवा में आपको मित्रता पाठ से दिया गया है, तो आप लोग इसको भी तैयार करिएगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर भी देखिए तीन प्रश्न आपसे पूछा गया है। पहला पूछा गया कि संदर्भ लिखिए, दूसरा आपको व्याख्या करना है, तीसरा पूछा गया है कि राम लक्ष्मण और कर्ण दुर्योधन के स्नेह और मित्रता के कारणों पर प्रकाश डालिए। तो इस पहले वाले का सोल्यूशन करा देते हैं। है भारतीय संस्कृति पाठ से दिया गया और इसके लेखक क्या है, राजेंद्र प्रसाद है। बोर्ड की कॉपी ले लेते हैं और वहां पे आपको बता देते हैं कि इसका आंसर आपको कैसे लिखना है। लाइन आपको खींच लेना और यहाँ पे क्या करना है, सबसे ऊपर आपको लिखना है वर्णात्मक प्रश्न आपको लिखना है और यहाँ पे लिखना है खंड ब और यहाँ पे लिखना है प्रश्नोत्तर संख्या एक। चूंकि हम लोग कर रहे हैं पहले वाले प्रश्न का यहाँ पे सोल्यूशन कर रहे हैं। यहाँ पे क्या है कि जो भी गद्यांश आप लोग हल करिएगा, चूंकि पेपर में आपको दो दिया जाएगा, जैसे मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे एक बार और, जैसे पेपर में आपको दो दिया जाएगा, आप देख सकते हैं आपको पहला वाला दिया गया है और इसके अलावा भी क्या किया गया एक और दिया गया, आप लोग देख सकते हैं मित्रता वाला दिया गया, तो दो यहाँ पे दिया गया ना। तो जिसे आप लोग हल करिएगा ना उसका शुरू का क्या करना है, कुछ शब्द आपको लिख लेना है और लास्ट वाला कुछ शब्द आपको लिख लेना है। जैसे देखिए मैंने क्या किया है, पहले वाले का मैं सोल्यूशन करा रहा हूं तो शुरू का मैंने कुछ शब्द लिखा है, बीच में डैश डैश किया है, फिर यहाँ पे अंतिम वाला कुछ शब्द मैंने लिख लिया है। इसके बाद से देखिए एक नंबर जो हमसे पूछा हुआ है कि संदर्भ पूछा गया, तो यहाँ पे एक नंबर आपको डालना है और आपको हेडिंग बनाना है संदर्भ। अब खूब अच्छे से क्या करना आपको साफ साफ लिखना है। जैसे संदर्भ कैसे लिखना है, आपको लिखना है कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। तो यहाँ पे देखिए दो नंबर आपको मिलेगा बोर्ड परीक्षा में, यहाँ पे आपको दो नंबर मिलेगा। दो प्रश्न पूछा गया है, दो दो नंबर का है, छह नंबर का ये प्रश्न आपका आएगा। तो यहाँ पे आपको मेन चेक किया जाता है पाठ का नाम आपने लिखा है कि नहीं सही और लेखक का नाम आपने सही से लिखा है कि नहीं लिखा है। तो आपको करना क्या है कि पाठ का नाम और लेखक का नाम को क्या करना है, या तो आप काले कलम से लिख सकते हैं या काले स्केच से लिख सकते हैं, यानी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट उसे क्या करना आपको हाईलाइट करना है। I hope आपको संदर्भ लिखना समझ में आ गया होगा। यहाँ पे दूसरा जो चीज हमसे पूछा गया है व्याख्या करना है, तो यहाँ पे आपको दो नंबर डाल लेना है और हेडिंग बना लेना है व्याख्या। व्याख्या में कैसे लिखना है, तो जो भी आपको पंक्ति दिया गया, जैसे देखिए यहाँ पे अंडरलाइन किया गया ना, वह से लेके ये पूरा लाइन आपको अंडरलाइन किया गया है और आगे भी मैं दिखा देता हूं, यहां तक पूरा क्या किया गया अंडरलाइन किया गया है। तो अपने भाषा में क्या करना आपको लिखना है, जैसे अंडरलाइन किया गया है ना, इसका मैंने व्याख्या कैसे लिखा है, आपको लिखना है कि प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक का कहना है कि भारत का प्राण तत्व सामूहिक चेतना है। भारत के सभी जाति वर्ग एवं संप्रदाय में सामूहिक चेतना से जुड़े हैं। साथ ही भारत के सभी गांव, शहर एवं प्रांत सामूहिक चेतना से जुड़े हैं। इन सभी में व्याप्त एकता का कारण चेतना है। चूंकि आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे तो यहाँ पे वही चीजें लिख रहा है, देख रहे हैं ना कि वह यह है कि संस्कृति अथवा सामूहिक चेतना ही हमारे देश का प्राण है। तो जो चीजें यहाँ पे लिखा गया है उसी के बारे में बताया गया है, सामूहिक चेतना के बारे में बताया गया है, यहाँ पर भी आपको दिया गया है और यहाँ पर भी आपको रेखांकित किया गया है। तो सारी चीजें आपको समझ में आ रहा है, अपनी भाषा में आप लोग चाहे तो लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग आसानी से क्या कर सकते हैं, व्याख्या लिख सकते हैं। लेकिन एक आप लोग काम करिएगा कि शुरू में जो आप लोग लिखिएगा ना पंक्ति, तो आपको जरूर लिखिएगा कि प्रस्तुत गद्यांश में चाहे प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक का कहना है कि चाहे लेखक कह रहे हैं, चाहे चाहे भारत की संस्कृति के बारे में कह रहे हैं, तो कुछ आपको क्या करना है, शुरू का लाइन अपने तरफ से बनाना है। आप लोग जोड़ के लिख देंगे तो आपका काम चल जाएगा। लेकिन शुरू का जो पंक्ति होता है बढ़िया होता है। यहाँ पे जो भी आप लोग हेडिंग बनाइएगा थोड़ा सा हाईलाइटेड बनाइएगा। आप चाहें तो काले स्केच का भी प्रयोग कर सकते हैं या काले कलम का प्रयोग कर सकते हैं। पहला वाला बता दिया यानी संदर्भ बता दिया आपको, दूसरा वाला रेखांकित अंश की व्याख्या बता दिया, और यहाँ पे तीसरा आपसे प्रश्न पूछा गया कि बापू ने क्रांति करने के लिए किसका सहारा लिया था। आपको इसका भी आंसर बता देते हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे स्पष्ट लिखा हुआ है कि क्रांति करने के लिए, तत्पर करने के लिए इसी नैतिक चेतना का सहारा लिया गया था। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा नैतिक चेतना। तो मैं लिख के भी दिखा देते हैं कि इसका आंसर आपको कैसे लिखना है। तीन नंबर डाल देना और आपको लिखना है कि बापू ने क्रांति करने के लिए सामूहिक चेतना का सहारा लिया था या नैतिक चेतना का सहारा लिया था। तो चेतना का सहारा लिया था तो कोई क्या करना, आपको कॉपी में लिख देना है। लेकिन आपको ध्यान देना है कि आपको साफ साफ लिखना है, दूर दूर लिखिएगा, साफ साफ लिखेंगे तभी आपको पूरा नंबर मिलेगा। ऐसा मैंने बताया, अगर आप वैसा लिख देते तो यहाँ पे छह नंबर आपका क्या हो जाएगा, पक्का हो जाएगा। आप इसको भी तैयार कर लीजिएगा, मित्रता चैप्टर वाला ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी तैयार कर लेंगे। क्योंकि दोनों में से कोई एक ही लिखना है तो मैंने पहले वाला करा दिया, दूसरा वाला कर लीजिएगा। यहाँ पे चलिए हम लेके चलते हैं इस वायरल पेपर के प्रश्न नंबर दो पे। पद्यांश पर आधारित प्रश्नों का आपको उत्तर देना है। यहाँ पर भी आपको छह नंबर मिलेगा। तो इसमें भी वही काम करना है, संदर्भ लिखना है, आपको व्याख्या करना और एक और प्रश्न पूछा जाएगा। तो चलिए यहाँ पे बता देते हैं कि कौन कौन सा क्वेश्चन आपको दिया गया है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दो क्वेश्चन आपको दिया गया है। तो इस वायरल पेपर में आपको पहला जो दिया गया है, पहला पद्यांश दिया गया है कि निर्गुण कौन देश के वासी, ये दिया हुआ है। यहाँ पर आपको तीन प्रश्न पूछा गया है, संदर्भ लिखना है, व्याख्या करना और यहाँ पे अलंकार बताना है। और यहाँ पे अथवा करके भी आपको दिया गया है विषुवत रेखा वाला देश है, तो ये दिया गया राम नरेश त्रिपाठी का जो चैप्टर है ना उससे आपको दिया गया स्वदेश प्रेम का है, ये वाला स्वदेश प्रेम का है, आप लोग याद रखिए, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और और ये वाला जो है ना I think Surdas का जो पद वाला उससे है, तो मैं इसी का सोल्यूशन आपको कराऊंगा। जो अथवा वाला आप लोग देख लीजिए, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आपको मन करेगा वो करना है, क्योंकि अथवा करके आपको दिया गया तो दोनों में से कोई एक ही करना है। हम बोर्ड की कॉपी में पहले वाले का सोल्यूशन आपको करा देते हैं। तो यहाँ पर भी देखिए वही आपको काम करना, आपको डाल देना है प्रश्नोत्तर संख्या दो और शुरू का कुछ शब्द लिखना और लास्ट वाला कुछ शब्द लिख लेना, यानी संकेत को लिखना बहुत जरूरी है। ये फायदा होता है ताकि एग्जामिनर को ये पता चल जाता है कि आपने पहला वाला किया है या दूसरा वाला किया है। क्योंकि आपको दो दिया गया तो इससे ये पता चल जाता है कि पहला वाला आपने किया है कि दूसरा वाला किया, तो आप लोग संकेत जरूर लिखेगा। उसके बाद से पहला आपको हेडिंग बनाना है, संदर्भ। संदर्भ कैसे लिखना है तो आपको लिखना है कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के पद्य खंड में संकलित पद नामक पाठ से लिया गया है, इसके कवि सूरदास जी है। तो मेन आपको हाईलाइट क्या करना है पाठ का नाम हाईलाइट करना है और जो भी इसके कवि होंगे उसे क्या करना, हाईलाइट करना है। तो गद्यांश जो होता है उसमें गद्य खंड लिखा जाता है और जो पद्यांश होता है वहां पे पद्य खंड लिखा जाता है और जो संस्कृत वाला होता है उसे संस्कृत खंड लिखा जाता है। इसको भी आप लोग याद रखिए, ये नहीं कि पद्यांश दिया तो आप लोग गद्य खंड लिख दें, ऐसा आपको नहीं करना है। I hope आपको संदर्भ समझ में आ रहा होगा। इसके बाद से देखिए आपको रेखांकित अंशों की व्याख्या करना है। तो यहाँ पे दिखा देते हैं, ये दो लाइन क्या किया गया, रेखांकित किया गया, दो लाइन और दूसरा लाइन। तो चलिए आपको बताते हैं कैसे आपको व्याख्या करना है। तो यहाँ पे लिखना है कि को बता दूं कि व्याख्या में जो पहला लाइन होता है आपको अपने तरफ से लिखना है। जैसे देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है कि प्रस्तुत पंक्तियों में गोपियां उद्धव जी से कहती है कि हे उद्धव, मैं आपको सौगंध देकर पूछती हूँ, हंसी नहीं करती, आप हमें यह समझाकर बता दीजिए कि आप जिस निर्गुण ब्रह्म की चर्चा कर रहे हैं वे किस देश में रहने वाले। आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे वही चीजें लिखा गया है कि निर्गुण कौन देश के वासी, ब्रह्म की बात आप कर रहे हो, किस देश का रहने वाला है। मधुकर कही समुझाई सौ दे बुझती साच न हंसी, मतलब हम लोग हंसी नहीं कर रहे हैं, समझा के बताइए। ठीक, दो लाइनों का क्या करना आपको व्याख्या करना है, पूरे लाइन का आपको व्याख्या नहीं करना है, जो रेखांकित किया गया है उसी के बारे में आपको बताना है। तो मैंने पहले वाले का भी करा दिया, दूसरे वाले का भी करा दिया, तीसरा वाला देखिए यहाँ पे पूछा गया अलंकार पूछा गया। तो जनरली यहाँ पे क्या होता है, अनुप्रास अलंकार होता है। जब भी आपसे अलंकार पूछेगा, अगर आपको नहीं समझ में आएगा कौन सा अलंकार है तो आप लोग अनुप्रास अलंकार लिख दीजिएगा। भी लिख के दिखा देते हैं कि आपको कैसे लिखना है। तो यहाँ पे देखिए आपको डाल देना है तीन नंबर, यहाँ पे हेडिंग बना लिया अलंकार। यहाँ पे देख सकते हैं आपको लिखा गया कि जो पंक्ति दिया गया इसमें क्या किया गया, अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया। तो इसको भी थोड़ा सा आप लोग काले कलम से लिख लीजिएगा। I hope आप ये दूसरा प्रश्न भी समझ में आ गया होगा, इसको भी आप लोग तैयार कर लेंगे। अगर जैसे मैंने बताया वैसे लिख देते हैं, इन प्रश्नों को तैयार कर लेते हैं, तो यहाँ में छह नंबर आपको मिल जाएगा, एक भी नंबर नहीं कटने वाला है। इसके बाद चलिए हम लेके चलते हैं प्रश्न नंबर तीन पे। और आप देख सकते हैं इस वायरल पेपर में जो तीसरा प्रश्न दिया गया यहाँ पे बोला है कि निम्नलिखित संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित आपको क्या करना है, हिंदी में अनुवाद करना है। तो यहाँ पर क्या किया जाएगा, संस्कृत का गद्यांश दिया जाएगा, आपको संदर्भ लिखना है और हिंदी में अनुवाद करना है। इस पेपर को हम थोड़ा सा पलट लेते हैं, यहाँ पे आपको पूरा प्रश्न दिखा देते हैं। आप देख सकते हैं आपको स्पष्ट लिखा हुआ है कि हिंदी में अनुवाद करिए, यहाँ पे पांच नंबर आपको मिलेगा, यानी यानी यहाँ पे दो नंबर आपको संदर्भ पे मिलेगा और यहाँ पे तीन नंबर आपको अनुवाद पे मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट आपको वाराणसी चैप्टर से दिया गया है और ये भारतीय संस्कृति से दिया गया, देख सकते हैं ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बताया जा रहा है कि हंड्रेड परसेंट ऐसा ही पेपर आएगा, तो इस प्रश्न, इन प्रश्नों को आप लोग जरूर तैयार करिएगा। बिल्कुल रियल वायरल मॉडल पेपर, ऐसा पेपर और ऐसा सोल्यूशन आपको किसी भी यूट्यूब चैनल पे देखने के लिए नहीं मिलेगा। सारा पेपर देखा होगा लेकिन ऐसा वीडियो आपको किसी भी चैनल पे देखने के लिए नहीं मिलेगा, क्योंकि मेरे पास क्या है सभी विषयों के सात सेट क्या है वायरल मॉडल पेपर है। तो जिनको भी क्या करना है रियल वायरल मॉडल पेपर का सोल्यूशन करना है, इस चैनल को भाई सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। पी डी एफ के लिए हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आप इस वीडियो को, इस चैनल को मिस कर देंगे तो फिर ये वीडियो, ये चैनल आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। आपको दो प्रश्न दिया गया है तो आप चाहे तो इसका भी कर सकते हैं, इसका भी कर सकते हैं। तो हम पहले वाले का करा देते हैं। तो चलाते हैं कि बोर्ड की कॉपी में कैसे लिखना है। आपको डाल देना है प्रश्नोत्तर संख्या तीन, यहाँ पे यहाँ पे शुरू का कुछ शब्द लिखना है, लास्ट वाला कुछ शब्द लिखना है। जैसे देख सकते हैं आपको दिया हुआ है पेपर में, देख सकते हैं आपको यहाँ पे जो दिया गया इसका शुरू का कुछ शब्द लिखना है और लास्ट वाला आपको लिख देना है।
जिससे एग्जामिनर को ये पता चल जाता है कि आपने पहला वाला किया है या दूसरा वाला किया है। उसके बाद से देखिएगा हमें संदर्भ पूछा और यहाँ पे अनुवाद पूछा है, तो पहला आपको हेडिंग बनाना है संदर्भ, और इसका संदर्भ बहुत आसान होता है, सिंपल आपको लिखना है कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड, याद रखिए यहाँ पे आपको लिखना है संस्कृत खंड में संकलित वाराणसी नामक पाठ से लिया गया। इसमें किसी लेखक वगैरह का नाम आपको नहीं लिखना है, यहाँ पे सिंपली पाठ का नाम लिख देंगे तो आपको पूरा का पूरा नंबर मिल जाएगा। इसके बाद से दूसरा आपको हेडिंग बनाना है अनुवाद, आप चाहे तो हिंदी में अनुवाद भी हेडिंग बना सकते हैं, और आपको लिखना है कि इन पंक्तियों में वाराणसी की महिमा को बताते हुए कहा जा रहा है कि यह नगरी भारतीय संस्कृत और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है, यहीं से संस्कृत साहित्य और संस्कृति का प्रकाश सब जगह फैला था। यहाँ पे मैंने कुछ लाइन आपको लिख दिया है, आप लोग देख सकते हैं, आप लोग देख सकते हैं यही सब चीजें क्या क्या इसमें बताया गया है। यहाँ पे मैंने डैश कर दिया है। चलिए आपको आगे का लाइन दिखाते हैं क्या आपको लिखना है। आपको आगे लिखना है कि मुगल युवराज दारा शिकोह ने यहाँ आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया, उनके ज्ञान से ऐसा प्रभावित हुए कि उसने उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में कराया। तो यही क्या हो जाएगा, इसका अनुवाद हो जाएगा। सिंपली कुछ नहीं करना है, जब भी आपके सामने ऐसा प्रश्न आएगा तो आपको सिंपली संदर्भ लिखना है, संदर्भ में बस पाठ का नाम लिख दीजिएगा और यहाँ पे क्या करना, अपने भाषा में इसका अनुवाद कर देना है। आपको पूरा का पूरा यहाँ पे पांच नंबर मिल जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे आपको बता देते हैं कि चार नंबर का प्रश्न बोर्ड परीक्षा में क्या आएगा। जो चार नंबर का प्रश्न आएगा यहाँ पे आपको बोलेगा कि निम्नलिखित संस्कृत पद्यांशों में से किसी एक का अनुवाद आपको करना, यह भी पांच नंबर का होगा, यानी आपको संस्कृत का श्लोक देगा और आपको क्या करना है, संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। जैसे देख सकते हो वायरल पेपर में आपको दिया गया है पहला वाला और ये दिया गया है दूसरा वाला, ये दोनों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आप लोग इसको तैयार कर लीजिएगा। हम क्या करते हैं, पहला वाला आपको करा देते हैं और आपको बताते हैं कि बोर्ड की कॉपी में कैसे आपको लिखना है। देखिए आपको डाल देना प्रश्नोत्तर संख्या चार और यहाँ पे शुरू का कुछ शब्द लिखना है, लास्ट वाला कुछ शब्द लिखना है। यहाँ पे आपको हेडिंग बनाना है संदर्भ लिखना है कि प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड में संकलित जीवन सूत्राणी नामक पाठ से लिया गया है, यानी ये जो पंक्ति लिया गया है वो जीवन सूत्राणी पाठ से लिया गया, तो इसको थोड़ा सा आपको हाईलाइटेड कर देना है। दूसरा आपको हेडिंग बनाना अनुवाद, और आप सभी को बता दूं कि यहाँ पे जो पंक्ति दिया गया, जैसे मैं पेपर में भी आपको दिखा देता हूं, ये जो पंक्ति दिया गया इसी का आपको अर्थ लिखना है। इसका अर्थ आपको बता देता हूं। इसका अर्थ होगा कि इन पंक्तियों के माध्यम से बताया जा रहा है कि मनुष्य किसको छोड़कर प्रिय होता है, किसको छोड़कर शोक नहीं करता, कामना को छोड़कर धनवान होता है और लोभ को छोड़कर क्या होता है, सुखी होता है। तो यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। सिंपल भाषा में आप लोग लिख सकते हैं। यहाँ पे देखिए इसके बाद से आपके सामने आएगा प्रश्न नंबर पांच, और प्रश्न नंबर पांच में आपको तीन नंबर मिलेगा। यहाँ पे बोलेगा कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों का क्या करना, आपको उत्तर देना, यानी खंड काव्य आपको देगा। और यहाँ पे जो जनरली प्रश्न पूछे जाते हैं, यहाँ पे दो प्रश्न दिया जाएगा। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि अलग बता दूं कि अलग अलग जिलों में अलग अलग खंड काव्य चलता है। जैसे कई जगह ज्योति ज्वार चलता होगा, कई जगह अगर पूजा चलता होगा, कई जगह मुक्तिदूत चलता होगा, कहीं पे मेवाड़ मुकुट चलता होगा, कहीं पे जय सुभाष चलता होगा, कहीं पे करमवीर भरत चलता होगा, कहीं पे मातृभूमि के लिए चलता होगा, यहाँ पे आगे भी दिया गया, देख सकते हैं एक तो और आपको दिया गया, यहाँ पे कर्ण दिया गया है। तो यहाँ पे यहाँ पे अलग अलग जिलों में क्या होता है, अलग अलग खंड काव्य चलता है। तो बता देता हूँ, यहाँ पे दो प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। एक पूछा जाएगा कि जो भी खंड काव्य के नायक हैं उनका चरित्र चित्रण पूछा जाएगा, और दूसरा उस खंड काव्य का कथा वस्तु को आपको संक्षेप में पूछा जाएगा। तो बस दो चीजें आप लोग तैयार कर लीजिएगा, इससे बाहर नहीं आएगा, आपको याद रखना है, आपको याद रखना है। क्योंकि मैं इस प्रश्न का सोल्यूशन आपको इसलिए नहीं करा रहा हूं क्योंकि मुझे नहीं पता कि आप लोग किस जिले से बिलोंग करते हैं और आपके जिले में कौन सा खंड काव्य चलता है। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा आपका जिले का क्या नाम है और आपके जिले में कौन सा खंड काव्य चलता है। क्योंकि मैं बिलोंग करता हूं कुशीनगर जिले से और मेरे जिले में क्या होता है, मेवाड़ मुकुट चलता है। मुकुट के जो नायक है महाराणा प्रताप जी है, तो इसीलिए मैं इसका सोल्यूशन नहीं करा रहा हूँ, ठीक है ना। क्योंकि मुझे अपने जिले के बारे में पता और ऑलरेडी मैंने क्या किया, मेवाड़ मुकुट का सोल्यूशन कराया, आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। जिले का नाम और आपके जिले में कौन सा खंड काव्य चलता है कमेंट कर देंगे तो मैं इस भी वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप लोग पांच नंबर प्रश्न तैयार कर लीजिएगा, कुछ नहीं तैयार करना है, बस नायक का चरित्र चित्रण करना आपको आना चाहिए और उसका कथा वस्तु आपको संक्षेप में लिखना चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कि आपके जिले में जो खंड काव्य चलता है उसका नायक कौन है। इसके बाद देखिए आपके सामने आएगा प्रश्न नंबर छह, और प्रश्न नंबर छह बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ पे क देगा और यहाँ पे ख देगा। तो क में आपको लेखक का जीवन परिचय लिखेंगे तो आपको पांच नंबर मिलेगा और कवि का जीवन परिचय लिखेंगे तो आपको पांच नंबर मिलेगा। यानी जो प्रश्न नंबर छह है आपको दस नंबर दिलाएगा। और वायरल पेपर में देखिए किसका किसका जीवन परिचय आपको दिया गया है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का तैयार करना है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का आपको तैयार और उपाध्याय का आपको तैयार कर लेना है। लेकिन यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जीवन परिचय आपको लिख कर दिखा देता हूँ कि कैसे लिखना है। बिल्कुल इसी तरीके से आप लोग जीवन परिचय लिखेंगे तभी आपको पांच में पांच नंबर मिलेगा। तो चलिए आपको दिखा देते हैं कि राजेंद्र प्रसाद का जीवन परिचय कैसे लिखेंगे। तो यहाँ पे देखिए आपको डाल देना है प्रश्नोत्तर संख्या छह का क, चूंकि हम लोग लेखक का लिख रहे हैं तो यहाँ पे छह का क आपको डालना है। और यहाँ पे आपको हेडिंग बनाना है राजेंद्र प्रसाद का जीवन परिचय, जिसका आप लोग लिखिएगा उसका बना ले। अगर आचार्य रामचंद्र शुक्ल का लिखेंगे तो उनका नाम लिख दीजिएगा। यहाँ पे वो करना क्या है, इस पेज में क्या करना, थोड़ा सा एक आपको स्पेस लेना है, यहाँ पे एक लाइन खींचना है और जो भी मेन पॉइंट होता है जैसे जन्म हो गया, जन्म स्थान हो गया, पिता का नाम हो गया, शिक्षा हो गया, मृत्यु हो गया, रचना हो गया, क्या करना आपको शॉर्ट में लिख देना है। इसको ब्लैक कलम से लिखना है, इसको ब्लू कलम से लिखना है, क्योंकि इसी पे क्या होता है आपको नंबर मिलता है। लिख देते हैं तो बोर्ड एग्जामिनर ऐसे चेक करेगा और नंबर दे देगा, क्योंकि जो एग्जामिनर जो एग्जामिनर चेक करता है बस यही जन्म की तारीख चेक करता है, जन्म स्थान चेक करता है, पिता का नाम चेक करता है, शिक्षा चेक करता है, मृत्यु चेक करता है और रचनाएं चेक करता है। और इसके आधार पर क्या करना आपको आंसर लिखना है। जैसे देखिए मैंने कैसे लिखा है कि देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म सारण जिले के जीरा देई देई नामक ग्राम में तीन दिसंबर अठारह सौ चौरासी ईस्वी को हुआ था। इनके पिता का नाम महादेव सहाय था। आपको ध्यान देना कि जो भी हाईलाइटेड पॉइंट है, यानी जो चीजें यहाँ पे मैंने लिखा उसको आपको काले कलम से लिखना है ताकि ये हाईलाइटेड हो और एग्जाम में जैसे ही इसको पढ़े तुरंत आपको पांच नंबर दे दे। आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल शॉर्ट तरीके से मैंने बढ़िया तरीके से लिखा है। आपको आगे लिखना है कि कोलकाता विश्वविद्यालय से इन्होंने एम ए और एम एल की परीक्षा उत्तीर्ण की। इन्होंने आगे चलकर भारत के प्रथम राष्ट्रपति का गौरव प्राप्त किया और और अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ को परलोकवासी हो गई, यानी इनकी मृत्यु हो गई। इसके बाद से आपको हेडिंग बनाना है प्रमुख रचना, तो आपको लिख देना इनकी प्रमुख रचना निम्नलिखित है, जैसे भारतीय शिक्षा है, गांधी जी की देन है, मेरी आत्मकथा है, शिक्षा और संस्कृति है। तो इस प्रकार आप लोग क्या कर सकते हैं, आसानी से लेखक का जीवन परिचय आप लोग लिख सकते हैं। आठ तरीके से मैंने बताया है, बिल्कुल ट्रिक के साथ मैंने बताया है। यहाँ पे ये पॉइंट आप लोग लिख देते हैं तो आपको पूरा का पूरा नंबर मिल जाएगा। इसके बाद से देखिएगा जो दूसरा प्रश्न इस वायरल पेपर में पूछा गया ना, उसका जीवन परिचय लिखिए। तो यहाँ पे पेपर में आपको दिखा देता हूं कि इस पेपर में हमसे पूछा हुआ है तुलसीदास का, बिहारी लाल का, सुमित्रा नंदन पंत का। तो इन तीनों को आप लोग जरूर तैयार करेगा। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, आपको सुमित्रा नंदन पंत का जीवन परिचय आपको लिख कर दिखा देता हूँ कि कैसे लिखना है। देखिए आपको लिख देना है प्रश्नोत्तर संख्या छठवां का ख, चूंकि हम लोग छठा का ख करेंगे। यहाँ पे कवि का जीवन परिचय लिखेंगे। यहाँ पे आपको हेडिंग बनाना है सुमित्रा नंदन पंत का जीवन परिचय। यहाँ पे जो भी हाईलाइटेड पॉइंट आपको यहाँ पे लिख देना है, चूंकि इसी पे क्या होता है आपका नंबर मिलता है, यही क्या होता है बेस्ट तरीका होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारी चीजें मैंने लिखा है और इसी के आधार पर मैं यहाँ पे और इसी के आधार पर मैंने लिखा है कि प्रकृति के पुजारी कवि पंत का जन्म अल्मोड़ा जिले के कौसानी ग्राम में सन उन्नीस सौ ईस्वी में हुआ था। इनके पिता का नाम पंडित गंगादत्त पंत तथा इनकी प्रारंभिक शिक्षा ग्राम में ही पूरी हुई। इसके पश्चात इन्होंने अल्मोड़ा, काशी और प्रयाग में शिक्षा प्राप्त की। इन्होंने उन्नीस सौ बीस में असहयोग आंदोलन में भी भाग लिया था। इनकी मृत्यु सन उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में हो गई। तो आप लोग देख सकते हैं, अगर ये पॉइंट आप लोग लिख देंगे बिल्कुल ऐसे एग्जामिनर कॉपी चेक करेगा और यहाँ पे पांच में पांच नंबर आपको दे देगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे डाल देना हेडिंग रचनाएं और आपको लिख देना कि इनकी प्रमुख रचनाएं निम्नलिखित है, जैसे चिदम्बरा है, वीणा है, ग्रंथि है, आपका पल्लव है, लोकायतन आदि। क्या करना आपको लिख देना। तो यहाँ पे मैं लगा देता हूँ, देख सकते हैं बिल्कुल साठ तरीके से मैंने यहाँ पे जीवन परिचय लिखा है। इसी तरीके से आपको लिखना है, तभी जाकर आपको पूरा का पूरा नंबर मिलेगा। I hope आपको इतना प्रश्न समझ में आ रहा होगा। जिनको भी वीडियो पसंद आ रहा होगा प्लीज वीडियो को लाइक कर देंगे। चैनल पे पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। के साथ साथ से वायरल मॉडल पेपर करने के लिए चलिए आपको हम बताते हैं कि प्रश्न नंबर सात क्या आएगा। आपके सामने प्रश्न नंबर सात आ गया। वायरल पेपर में आपको दिया गया कि अपने पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हुआ एक आपको श्लोक लिखना है, लेकिन ना कि बोर्ड परीक्षा में जो दो श्लोक दिया गया आपको उससे नहीं लिखना, उसको उसके अलावा कोई और लिखना है। तो कम से कम आप लोग तीन श्लोक आप लोग तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि बोर्ड परीक्षा में दो आ जाता है तो आप लोग तीसरा वाला लिख लेते हैं, तीसरा वाला आप लोग लिख लें। तो इसको आप लोग कर लीजिएगा। आप लोग कोई भी श्लोक तैयार कर सकते हैं, जैसे सबसे आसान होता है सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया को आप लोग तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा दो और आप लोग तैयार कर लीजिएगा। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको कितना श्लोक तैयार है। यहाँ पे देखिए आठ नंबर का प्रश्न बिल्कुल नया जोड़ा गया, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यहाँ पे पत्र लेखन दिया जाएगा चार नंबर का। जैसे पहला आपको दिया गया कि शहर की सफाई हेतु अपने शहर के मुख्य नगर अधिकारी को पत्र लिखिए। एक और आपको दिया गया अथवा करके भी आपको दिया जाएगा। आपको अथवा हम देख सकते हैं दिया गया है यहाँ पे पेपर में कि शुल्क माफी के लिए अपने प्रधानाचार्य को पत्र लिखिए। तो चाह देते हैं कि शुल्क माफी के लिए कैसे आपको पत्र लिखना है। आपको करना कुछ नहीं, यहाँ पे डाल देना प्रश्नोत्तर संख्या आठ और यहाँ पे लिखना है सेवा में प्रधानाचार्य महोदय होंगे, उस स्कूल का नाम आप लोग लिख सकते हैं। आप चाहे तो किसी भी स्कूल का नाम लिख सकते हैं। यहाँ है कांति देवी इंटरमीडिएट कॉलेज खड्डा कुशीनगर। यहाँ पे देखिए आपको लिखा गया विषय फीस माफी के लिए प्रार्थना पत्र आपको एक हेडिंग बना लेना है यहाँ पे विषय, और आपको लिखना है कि आदरणीय महोदय, सविनय निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय का कक्षा दसवीं का छात्र हूँ। मैं एक गरीब परिवार में रहता हूँ। मेरे पिताजी एक गरीब किसान है। मेरे पिताजी मेरी फीस देने में असमर्थ है। ये चीज आपको लिखना है। भाई फीस माफी आप क्यों कराएंगे? क्योंकि आप गरीब है, आप पैसा नहीं दे पा रहे, इसीलिए फीस माफी कराएंगे। तो वही पॉइंट आपको लिख देना है। लेकिन आपको ध्यान देना है कि देखिए यहाँ पे इस लाइन को मैंने शुरुआत यहाँ से किया है, इसको यहाँ से किया है, तो ये पॉइंट आपको ध्यान देना है कि कौन सा लाइन कहां से शुरुआत हुआ, इसी को चेक किया जाता है। आगे आपको लिखना है कि इसलिए आपसे निवेदन है कि आप मेरा फीस माफ करने का कृपा करें। यहाँ पे दिनांक आपको लिखना है, धन्यवाद लिख देना है, और आपको लिख देना है कि आपका आज्ञाकारी शिष्य लिख देना है। यहाँ पे नाम में आपको अपना नाम नहीं लिखना है, यहाँ पे क ख ग लिखिएगा, कक्षा आप दसवीं लिख सकते हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि फीस माफी पे क्या होगा आपसे पूछा जाएगा। क्योंकि फीस माफी पे क्या होता है, बहुत ज्यादा क्या होता है क्वेश्चन पूछा जाता है, और बिल्कुल आसान तरीके से मैंने सही तरीके से बताया कि आपको एप्लीकेशन कैसे लिखना है। तो चलिए आपको आगे बताते हैं कि नौ नंबर का प्रश्न क्या आएगा। आपके सामने वायरल पेपर में जो नौ नंबर का प्रश्न दिया गया है, दो नंबर आपको मिलेगा। इसमें चार प्रश्न दिया जाएगा, संस्कृत में आपको उत्तर देना है किसी दो ही प्रश्न का। लेकिन यहाँ पे वायरल पेपर में जो चार प्रश्न दिया गया है, चारों का मैं आपको आंसर दिखा देता हूँ, चूंकि ये चारों प्रश्न क्या है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसका आंसर भी आपको दिखा देते देते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया कि कुत्र मरणम मंगलम भवति, आपको सभी को इस आप सभी को यहाँ पे आंसर दिखा देते हैं। इसका आंसर होगा कि वाराणसीयाम मरणम मंगलम भवति, ये पहले का आंसर हो जाएगा। दूसरा आपसे पूछा गया है कि चंद्रशेखरा क आसित, आपका आंसर हो जाएगा चंद्रशेखरा एक प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्त आसित हो जाएगा, आपको याद रखना है। यहाँ पे तीसरा वाला प्रश्न बहुत दिया गया कि भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, तो इसका भी आपको आंसर दिखा देते हैं, आप लोग देख लीजिएगा। ये वाला आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, इसको तैयार कर लेंगे क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये वाला पूछा गया कि बीरा केन पूछते, तो इसका आंसर हो जाएगा बीरा वीरेण पूछते। तो मैंने चारों का आंसर आपको बता दिया, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि ये चारों प्रश्न आपको बोर्ड परीक्षा में देखने के लिए मिलेंगे, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन आपको बोर्ड परीक्षा में मात्र दो ही प्रश्नों का आंसर देना है। दस नंबर का प्रश्न आप लोग तैयार कर लीजिएगा, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सात नंबर आपको दिलाएगा। निबंध में आप लोगों को क्या क्या तैयार करना है, विद्यार्थी जीवन में अनुशासन का महत्व आप लोग तैयार कर लीजिएगा, बेरोजगारी की समस्या और समाधान आपको तैयार करना है, भ्रष्टाचार समस्या और समाधान तैयार करना है, देश प्रेम आपको तैयार करना है। यही निबंध क्या है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और यही निबंध क्या होगा बोर्ड परीक्षा में आपसे पूछा जाएगा। तब भी चाहते हैं कि आपको सात में सात नंबर मिले तो इस निबंध को जरूर तैयार करेगा। अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं क्या करूंगा, इस पे अलग से वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। तो अगर आपको लगता है कि मुझे इस पे वीडियो बनाना चाहिए दीजिएगा, तो यही क्या है हंड्रेड परसेंट क्या है वायरल मॉडल पेपर आप लोग जरूर करेगा। बोर्ड परीक्षा देने से पहले इसको एक बार जरूर देख के जाइएगा। जिन लोगों को वीडियो पसंद आया होगा प्लीज वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल पे पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए ताकि सभी स्टूडेंटों को क्या हो सके, लाभ हो सके। ऐसा वीडियो और ऐसा पेपर आपको किसी भी यूट्यूब चैनल पे देखने के लिए नहीं मिलेगा। आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जिनको भी इसका पीडीएफ चाहिए हमारे ग्रुप को ज्वाइन करेगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और स्क्रीन पे दो और वायरल पेपर आपको दिखाई दे रहा होगा, इसको क्लिक करके देखिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।